Hello friends, welcome back to my channel. तो Friends, आज की जो video है हमारी रिक्वेस्टेड video है। आज की video में आपको कुछ ऐसे प्लांट्स के नेम बताऊंगी और साथ-साथ में आपको price भी बताऊंगी, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन सा प्लांट कितने का है। तो ऐसे कुछ प्लांट्स के नेम बताऊंगी जो कि सर्दियों में फ्लावर वाले प्लांट हैं और आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। तो हैंगिंग बास्केट से हमारे घर की सुंदरता और ज़्यादा बढ़ जाती है। जैसे कि कोई विंडो हो गई, बालकनी हो गई, हॉल हो गया, तो इनमें जो सुंदरता बास्केट वाले प्लांट से लगती है वो ऐसे पोट वाले प्लांट से नहीं होती है। तो हैंगिंग बास्केट हमारे घर को बहुत सुंदर बना देते हैं। तो चलिए हम आपको ऐसे ही कुछ प्लांट्स के नेम बताएंगे और आपको इन प्लांट्स के लिए मिट्टी कैसे तैयार करनी है वो भी बताएंगे इस video में। तो आप video को पूरा ज़रूर देखें। तो Friends, hanging basket के लिए आप जब भी सोइल तैयार करें तो ऐसी सोइल तैयार करें जिसमें नमी भी बनी रहे और हमारी हैंगिंग बास्केट गिरे भी नहीं। अगर हम ज़्यादा भारी मिट्टी हैंग कर देंगे तो वो उससे गिरने के चांस रहते हैं। तो आप कोशिश करिए उसमें कोकोपीट, वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी कम ही मात्रा में आप लें। तो आपको एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट लेना है, कोकोपीट लेना है और मिट्टी लेनी है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स लगा करके आप अपने winter के Flower Plant को हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा प्लांट आएगा पिटोनिया। पिटोनिया इतना सुंदर प्लांट है और इसके कलर बहुत सारे मिलते हैं। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर में पिटोनियाज हमें मिलते हैं जो कि हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत सुंदर प्लांट है। और सबसे अच्छी बात है कि इसकी, इसका price भी ज़्यादा नहीं है, ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का ही आपको नर्सरी में मिल जाएगा। और इस ये हम इस प्लांट को कटिंग से भी बहुत आसानी से तैयार कर लेते हैं। पिटोनिया को आप पूरा दिन की धूप में रखिए, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और दस दिन में, पंद्रह दिन में एक बार नीम खली या फिर सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप डालते रहिए तो बहुत बढ़िया फर्टिलाइज़र है इस प्लांट के लिए और बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा इस फर्टिलाइज़र से ये। तो पंद्रह दिन में आप डालते रहिए, पूरा दिन की धूप में रखिए, बहुत अच्छा प्लांट है। पानी भी कम ही डलता है, ज़्यादा पानी आप पिटोनिया में ना डालिए। सेकंड नंबर पर होगा हमारा गजानिया प्लांट। गजानिया भी बहुत सुंदर है। इसके फूल जैसे ही इन पर धूप लगती है तो खिलते चले जाते हैं और जैसे ही धूप लगना बंद हो जाती है तो इसके फूल बंद हो जाते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत अच्छा है, जड़ भी इसकी ज़्यादा नहीं फैलती है गजानिया की। अगर आप बचा सकते हैं तो पूरा साल भी ये हमारे पास रह जाता है प्लांट। गर्मियों में थोड़ा इंडोर में आप इसे रख दीजिए तो बहुत अच्छे से गर्मी में भी रुक जाता है।
गजानिया के कलर भी आपको बहुत सारे मिल जाते हैं और इसे सीड्स से भी ग्रो करना बहुत आसान है। इसी के फ्लावर के नीचे सीड्स बनता है, उससे आप ग्रो करिए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगा। और ये प्लांट आपको थर्टी से फिफ्टी रुपीज़ के आसपास नर्सरी में मिल जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है बिगोनिया। बिगोनिया भी बहुत सुंदर लगता है। बिगोनिया की लीव्स भी बहुत सुंदर लगती हैं क्योंकि इनकी लीव्स भी कलरफुल होती हैं। जैसे बाकी के प्लांट की लीव्स ग्रीन होती हैं, बिगोनिया की लीव्स कलरफुल होती हैं। जैसे मेहरून कलर हो गया, पर्पल हो गया, इसकी लीव्स भी कलर बदलती हैं। तो ये प्लांट आपको एट्टी से हंड्रेड रुपीज़ के आसपास मिल जाता है। बिगोनिया प्लांट में हम पानी कम डालते हैं, लेकिन बहुत सुंदर लगता है देखने में और कलर भी इसके बहुत सारे मिल जाते हैं। हैंगिंग बास्केट इसके लिए थोड़ी गहरी आप लें तो ज़्यादा बेटर है इसके लिए। फूल बहुत अच्छे से करता है और इसे आप तीन से चार घंटे की धूप दीजिए, इससे ज़्यादा धूप में इसे मत रखिए। बहुत अच्छा प्लांट है बिगोनिया। इसके फूलों का साइज़ थोड़ा छोटा होता है लेकिन सुंदर लगते हैं। फाइव नंबर पर हमारा आएगा पैंसी प्लांट। पैंसी बहुत सुंदर है, फूल ऐसे लगते हैं जैसे बटरफ्लाई बैठे हों और हैंगिंग बास्केट के लिए तो बहुत बेस्ट प्लांट है। इसकी जड़ें ज़्यादा नहीं फैलती हैं, अच्छे से एक बार मिट्टी तैयार करके लगा दीजिए तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। वही दस से पंद्रह दिन में एक बार लिक्विड बना के डालते रहो तो इसकी कटिंग भी आप लग जा लगा सकते हैं पैंसी की। और इन्हीं के पास इनके सीड्स भी बनते हैं, सीड्स से भी आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। पूरा दिन की धूप में रखिए, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे आपके घर में। बटरफ्लाई भी बोलते हैं इसे और पैंसी प्लांट भी बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट आएगा बालसम। बालसम बहुत सुंदर प्लांट है और इसके कलर इतने सारे मिलते हैं आपको, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। 200 से 150 के आसपास आपको ये प्लांट मिल जाएगा। और अच्छे से इस प्लांट में आपको पानी की रिक्वायरमेंट का ध्यान रखना है। पानी आपको इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि अगर इसमें हम ज़्यादा पानी डालते हैं तो इसके स्टेम गलने लग जाते हैं। तो आपको बालसम में पानी ज़्यादा नहीं डालना है और डायरेक्ट धूप में आपको बालसम प्लांट को नहीं रखना है। हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छा लगता है ये प्लांट। हैंगिंग बास्केट में आप लगाइए और थोड़ा गहरा अगर हैंगिंग बास्केट लेंगे तो ज़्यादा बेटर है। नेक्स्ट हमारा प्लांट है डायंथस। डायंथस भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इनके फूलों का साइज़ थोड़ा छोटा होता है लेकिन रंग बिरंगे फूल होते हैं इनके और बहुत सुंदर लगते हैं। इन्हीं के पास से इनके सीड्स निकलते हैं। आप इन्हें सीड से बहुत आसानी से ग्रो कर लेते हैं। और अगर हम इन्हें नर्सरी से लाते हैं तो सिक्सटी से सेवेंटी रुपीज़ के आसपास ये हमें नर्सरी से भी मिल जाते हैं। डायंथस को हम कटिंग से भी बहुत आसानी से तैयार कर लेते हैं और सीड से भी। तो आप इसे भी हैंगिंग बास्केट में लगाइए, बहुत सुंदर प्लांट है। पूरा दिन की धूप में आप इसे रखिए, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। सर गर्मियों में भी आप इसे अगर बचाना चाहते हैं तो बचा सकते हैं, थोड़ा शेड एरिए में रखकर।
नेक्स्ट हमारा प्लांट है जीरेनियम। जीरेनियम जीरेनियम बोलते हैं इसको, बहुत ही सुंदर प्लांट है। इसके जो फ्लावर होते हैं वो एक सिंगल स्टेम पर बनते हैं और काफ़ी बड़े-बड़े फ्लावर होते हैं। इसके नीचे की साइड इनके स्टेम फैलते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं जीरेनियम के। और इस प्लांट को भी आप हैंगिंग बास्केट में लगाइए तो बहुत सुंदर लगता है। ये सिक्सटी से सेवेंटी रुपीज़ का आपको नर्सरीज़ में मिल जाता है। अदरवाइज़ आप इसे कटिंग से या फिर सीड से भी बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसके बाद है हमारा वर्बिना प्लांट। वर्बिना प्लांट के फूलों का साइज़ थोड़ा छोटा होता है लेकिन बहुत सुंदर लगते हैं और कलर देखिए इनके आप, बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर होते हैं और कटिंग से बहुत आसानी से वर्बिना तैयार हो जाता है प्लांट। अगर आप इसे सीड से ग्रो करना चाहते हैं तो इनके फूलों के नीचे ही इनका सीड्स बनता है, सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। और अगर आप इसे नर्सरी से ला रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव या फिर थर्टी रुपीज़ के आसपास ही आपको वर्बिना नर्सरीज़ में मिल जाते हैं। सीडलिंग अगर आप लेते हैं तो वो हमें कम रेट में मिलती हैं और अगर हम ज़्यादा बड़ा प्लांट लेते हैं तो वो ज़्यादा महंगा मिलता है। तो आप कोशिश करिए आप सभी प्लांट की सीडलिंग सीडलिंग अगर आपको मिल जाए तो ज़्यादा बेटर रहता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्लांट है नेक्स्ट्रेशियम। नेस्ट्रेशियम जो प्लांट है, ये प्लांट एक वाइन की तरह फैलता है और इसकी जो वाइन होती है ये नीचे की साइड फैलती है। हैंगिंग बास्केट में अगर आप लगाएंगे तो बहुत सुंदर लगती है। इसकी लीव्स भी सुंदर लगती हैं, काफ़ी बड़े-बड़े आकार की होती हैं और फूल भी इसके बहुत सुंदर लगते हैं ऑरेंज कलर में। इसके कलर भी आपको कई सारे मिल जाते हैं और सर्दियों का बहुत ही अच्छा प्लांट है। पूरा दिन की अच्छी धूप में रखिए आप इसे, बहुत सुंदर लगता है। बस 10 से 15 दिन में वही आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते रहिए, उसी से बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा। इन्हीं के पास इनके सीड बनते हैं, आप इन्हें सीड से भी ग्रो कर लेते हैं वाइन को और कटिंग से भी ये वाइन तैयार हो जाती है। ये प्लांट आपको 100 से 150 के आसपास नर्सरी में मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है प्रीमुला। प्रीमुला या फिर प्रीम रोज़ भी उसे बोलते हैं। तो बहुत ही सुंदर प्लांट है, इसकी लीव्स भी काफ़ी सुंदर होती हैं। इसके फूलों का साइज छोटा होता है लेकिन बहुत सुंदर होता है और इसके कलर भी बहुत सारे हमें मिल जाते हैं। आप अगर इस प्लांट को हैंगिंग बास्केट में लगा रहे हैं तो आप कोशिश करिए एक ही हैंगिंग बास्केट के में इसके दो से तीन प्लांट लगाएं, क्योंकि इसके जड़ें ज़्यादा नहीं फैलती हैं तो एक बास्केट में आपके इसके आप इसके दो तीन प्लांट लगा सकते हैं और एक ही बास्केट में रंग बिरंगे फूल खिलेंगे तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। इस प्लांट को आप सीड से बहुत आसानी से तैयार कर लेते हैं। ये प्लांट हमें थोड़ा महंगा मिलता है नर्सरी में, लेकिन सुंदर लगता है।
वन हंड्रेड या फिर वन हंड्रेड फिफ्टी का ये प्लांट आपको नर्सरी में मिल जाएगा। अच्छे से मिट्टी तैयार करके लगा दीजिए तो बहुत अच्छे से, और हार्डी प्लांट है, काफ़ी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। दस से पंद्रह दिन में एक बार लिक्विड बना के डालते रहिए तो बहुत ही अच्छे से आपके पास ये प्लांट रह जाता है। तो फ्रेंड्स, इस video में इतना ही। I hope आपको ये video पसंद आए, और पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक और Share ज़रूर करें। तो thank you so much, bye bye.